दोस्तों बॉलिवुड में ऐसी कई चर्चित अभिनेत्रिया रहीं जिन्होंने करियर के शीष पर पहुँच कर ग्लैमर वर्ल्ड और स्टार्डम को अलविता कह दिया कुछ ने मनचाहे रोल्स की कमी के चलते फिल्मी दुनिया से नाता तोड़ा तो कुछ के अपने निजी कारन रहे इसके अलावा कुछ अभिनेत्रियों ने फिल्मों में बार बार टाइप कास्ट होने के बज़ाए अपने फिल्मी करियर से मुह मोड़ना ही बहतर समझा दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो में हम बॉलिवुट की एक ऐसी अबिनेत्री की दास्ता सुनाने जा रहे हैं जिन्होंने बड़े परदे पर कदम रखते ही अपनी खूबसूरती और अभिने से लोगों का दिल जीत लिया खास बात ये रही कि इस अबिनेत्री को पहला आफर महस 14 साल की उमर में मिला था दोस्तों सत्तर असी के दशक के कुछ बहतरीन नगमे भी इस अदाकार पर फिल्माए गए हैं मगर एक अच्छा करियर और रुत्बा होने के बावजूद इस एक्ट्रेस ने एक वक्त के बाद बड़े परदे को अलविधा कह दिया बता दें कि बॉलिवुट की इस बैदरीन अदाकारा की प्रोफेशनल लाइफ के अलावा परसनल लाइफ भी काफी चर्चा में रही माना जाता है इस अभिनेत्री के कई एड्माइरर्स भी रहे हैं दोस्तों अब तक के इंट्रोडक्शन से आपने अंदासा लगा ही लिया होगा कि आज की चर्चा अभिनेत्री बिंदिया गोसवामी पर आधारित है ड्रीम गर्ल हेमा मालिनी की लुकलाइक के तौर पर जानी जाने वाली बिंदिया एक वक्त पर बॉलिवुट की सक्सेस्फुल अभिनेत्रियों में शुमार थी पर एक समय के बाद इनके करियर में ठहरावाया और इन्होंने अभिने से दूरी बना ली तो आईए दोस्तों हमारे इस वीडियो के जरीए जानते हैं बॉलिवुट की इस कापिल और खुबसूरत अभिनेत्री बिंदिया गोसवामी से जुड़ी दिलचस्प बाते हैं यहां हम आपको इनकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ से जुड़ी कई अनकही बातों से रूबरू भी करवाएंगे दर्शकों से गुजारिश है कि वो इस वीडियो को पूरा देखें और हमारे चैनल से जुड़े रहें बिंदिया का जन्म 6 जनवरी 1962 को भरतपुर राजिस्थान में हुआ था इनके पिता एक तमिल आयंगर थे जबकि इनकी मा एक कैतोलिक थी इनके परिवार की खास बात ये रही कि इनके पिता ने साथ बार शादिया की थी बता दें कि बिंदिया बच्पन में अपनी बेहन की तरह एर होस्टेस बनने के सपने देखती थी पर डेस्टिनी को कुछ और ही मन्सूर था दर्शकों शुरुआत में बिंदिया गोसौमी का फिल्मों में आने का कोई इरादा नहीं था अब हम आपको बताते हैं कि बिंदिया आखिर ग्लैमर वर्ल्ड में कैसे आए हुआ यूँ कि जब बिंदिया अपने परिवार के साथ किसी पार्टी में गई थी तब उसी पार्टी में ड्रीम गर्ल हेमा मालिनी की माने उन्हें नोटिस किया खास बात ये है कि खुद हेमा की मां को बिंदिया हेमा की लुक अलाइक लगी इनके चहरे का भोलापन और साथगी हेमा की मां को कुछ इस तरह पसंद आया कि इन्होंने फिल्म इंडस्ट्री के कुछ जाने माने प्रोड्यूसर्स को बिंदिया का नाम सज़ेस्ट किया बता दें कि साल 1976 में आई फिल्म जीवन जोती में बिंदिया को बतौर लीड एक्ट्रेस कास्ट किया गया था फिल्म जीवन जोती तेलगू फिल्म मुत्याला मुगू की रिमेक हैं। इस फिल्म के दौरान इनकी उम्र मैज 14 साल की थी। फिल्म जीवन जोती में बिंदिया ने अभीनेता विजय अरोडा के अपोसिट काम किया। दरशकों को बिंदिया की साथगी बहुत पसंद आई थ भले ही ये फिल्म बहुत सफल नहीं हुई पर इसने बिंदिया गोस्वामी को बतौर अभीनेत्री बॉलिवूट में स्थापित कर दिया। आगे चलकर बिंदिया को कई ओफर्ज मिलने लगे। और पुलिस जैसी कई हिंदी फिल्मों में काम किया। दोस्तों बिंदिया के करियर की गाड़ी बिलकुल सही पटरी पर चल ही रही थी कि साल 1980 के करीब बिंदिया और उनके को एक्टर विनोद महरा के लिंक अप की खबरें जोर पगड़ने लगी। कुछ सूत्रों की माने तो बिंदिया और विनोद दोनों ही एक दूसरे को दिल हार चुके थे। दोनोंने साथ फिल्मों में खूब काम भी किया। दोस्तों बिंदिया और विनोद पर हिंदी फिल्मों के कई हसीन नगमे भी फिल्माए गए हैं। फिल्मों में इनका रोमांस काफी रियल लगता कुछ रिपोर्टर्स की माने तो साल 1980 में महज 18 साल की उम्र में ही बिंदिया ने विनोध महरा से शादी कर ली थी। दोस्तों इस शादी में कोई रुकावट नहीं होती अगर विनोध पहले से शादी शुदा नहीं होते। बता दें कि जब विनोध और बिंदिया के बीच अ जिवादा स्पद्द प्रेम संबंद के चलते सामने आने लगा, जिसका नतीजा ये हुआ कि उन्हें फिल्मों के आफर्स मिलने कम हो गए, हाला कि साल 1984 में बिंदिया ने विनोद से कथित तौर पर तलाक ले लिया, इस वक्त बिंदिया महस 22 साल की थी, कम उम्र में बड़ी स देखने वाली बिंदिया को निजी संबंदों में काफी उतार चड़ाव देखने को मिले, बले ही एक वक्त के बाद विनोद और बिंदिया के रास्ते अलग हो गए, पर माना जाता है विनोद इस रिष्टे के तूटने से काफी आहत थे, विनोद को और भी बड़ा जटका तब लगा जब उनके रिष्टा तूटने के महज साल भर बाद बिंदिया गोसवामी का नाम जाने माने फिल्म डिरेक्टर, प्रोड्यूसर और राइटर जेपी दत्ता से जुडा, दोस्तों साल 1985 में बिंदिया ने जेपी दत्ता से शादी कर ली, इस शादी के बाद बिं बिंदिया ने अपने करियर को छोड़ना मुनासिब समझा, बतार अभिनेतरी अपना करियर छोड़ने के बाद उन्होंने पती जेपी दत्ता की फिल्मों में लीड एक्ट्रोस के कॉस्ट्यूम डिजाइन भी किये हैं, उन्होंने एक्टिंग को पीछे छोड़, डिजाइ बिंदिया गोस्वामी के पिता का नाम श्री वेनु गोपाल गोस्वामी था, जबकि इनकी मा का नाम डॉली था, बिंदिया के पिता वल्लब संपरदाय के एक पुजारी थे, बिंदिया के पिता एक तमिल थे, जबकि मा एक कैथलिक थी, इनके भाई का नाम राजीव गोस सिद्धी है निधी भी अपनी मा की तरह हमेशा से ही एक्टिंग की शौकीन रही है अपने आपको प्रूफ करने का जजबा इनके अंदर हमेशा रहता था इसके लिए इन्हें एक मौके की तलाश थी और ये मौका मिला इन्हें बिनोय गांधी की फिल्म जी भर के जीले से इन इसके बाद उन्होंने फिल्म जगस से किनारा कर लिया अपने पती जेपी दत्ता के साथ फिल्मों में एक्टरस के लिए कॉस्ट्यूम डिजाइनिंग का काम करने लगी है दोस्तों आज बिन्दिया फिल्मों में अब इन्हें से भले ही दूर है पर कॉस्ट्यूम पूरत अधाकारा बिंदिया गोस्वामी के जीवन से जुड़ी बाते हैं। हमने बिंदिया के जीवन से जुड़े हर छोटे बड़े पहलूँ पर चर्चा करने की कोशिश की है। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद कृपिया यूँ ही हमारे चैनल से जुड़े रहें।